गुड़हल का पौधा एक बार फ्लावरिंग करने के बाद दोबारा फूल नहीं दे रहा, पत्तियाँ पीली हो रही हैं, ग्रोथ भी बिल्कुल कम हो गई है। ऐसी कई सारी समस्याएँ कमेंट सेक्शन में पढ़ने को मिलती हैं और आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि बहुत आसान तरीके से अपने किचन से कोई चीज़ निकाल करके आप अपने गुड़हल के पौधे को हेल्दी बना कर रख सकते हैं। और ये एक फैक्ट है कि गुड़हल के पौधे के लिए आपको बाहर से कोई फर्टिलाइज़र ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। मैंने हमेशा देखा है कि गुड़हल को केयर करना सबसे आसान होता है। बस दो चार ज़रूरी टिप्स होती हैं गुड़हल की, वही हमेशा हर एक गुड़हल पे फॉलो करनी होती हैं, चाहे वह सर्दियां हो, गर्मी हो, बरसात हो। तो आज के वीडियो को ध्यान से देखिए और जिनके गुड़हल के पौधे में बिल्कुल भी फ्लावरिंग नहीं हो रही है, इस खाद का इस्तेमाल करके देखें, ज़रूर फ्लावरिंग शुरू हो जाएगी। मार्च से लेकर अक्टूबर नवंबर तक गुड़हल में फ्लावरिंग लेने का बेस्ट समय होता है। तो अभी आपके गुड़हल पर ज़्यादा से ज़्यादा फूल खिलेंगे, छोटे-छोटे गमले में भी। मैं अभी आपको दिखाऊंगी कि पाँच से आठ इंच के बीच के कंटेनर में कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। गुड़हल का पौधा ज़मीन में भी अच्छे से फ्लावरिंग करता है, बड़े कंटेनर में भी और छोटे कंटेनर में भी आप इस पौधे को पिंचिंग के थ्रू और ट्रिमिंग के थ्रू छोटा करके बहुत सारी फ्लावरिंग ले सकते हैं। गुड़हल को हमेशा पूरे दिन के सनलाइट में आपको रखना होता है, लेकिन जब कलियां बनने लगती हैं तो गुड़हल के पौधे में खाद नहीं देना चाहिए। जब कलियां बनती हैं उस वक्त यदि किसी खाद से आप स्प्रे करते हो तो कई बार कलियां सूखने लगती हैं। साथ ही साथ गुड़हल में एक प्रॉब्लम जो साथ के साथ चलती है और वह है मिलीबग्स की प्रॉब्लम। गुड़हल के जो कलियां बनती हैं, जैसे ही कलियां बननी शुरू होती हैं मिलीबग्स उनसे आकर चिपक जाते हैं। भले ही चींटियां हो या ना हो, मिलीबग्स की प्रॉब्लम होती है, लेकिन चींटियां आपके गमले के आसपास ही होती हैं जो मिलीबग्स को बढ़ावा देती हैं और उन्हें फैलाती हैं। देखिए मेरे गुड़हल में वैसे तो एक एक ब्रांच पर चार चार पाँच पाँच कलियां बन जाती हैं, लेकिन जैसे ही कलियां बनती हैं उनमें एक आध ज़रूर चिपक जाते हैं मिलीबग्स। उनसे कोई ज़्यादा नुकसान नहीं है क्योंकि उनकी संख्या ज़्यादा नहीं है, एक या दो होते हैं और हर बार मैं उन्हें चेक करके हटाती हूँ। तो एक बात देख लीजिए कि यदि आपके गुड़हल में फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो 99% चांसेस हैं कि गुड़हल पर कहीं ना कहीं मिलीबग्स का अटैक है, जो शायद आपने देखा है या नहीं देखा है। इस वजह से कलियां जो है वो सूखती जाती हैं। ये जो मिलीबग्स हैं ये पौधे का रस चूसने लगते हैं और उसके बाद आपका पौधा बेजान सा हो जाता है। मिलीबग्स के लिए कई सारे उपाय मैं आपको बता चुकी हूँ, लेकिन आज जो फर्टिलाइज़र बता रही हूँ इससे आपके गमले की आप कह सकते हैं एक तरीके से सुरक्षा कवच तैयार हो जाएगा और चींटियां और मिलीबग से आपको बहुत हद तक छुटकारा मिलेगा। अब जो लोग ये बात कह रहे हैं कि हमने सारे खाद दे दिए और गुड़हल में फ्लावरिंग नहीं हो रही है, तो देखिए जो पौधे फूले वा, फूलों वाले होते हैं वो अपने सीज़न में फ्लावरिंग ज़रूर करते हैं। हम किस चीज़ पर ज़्यादा फोर्स करते हैं कि पौधे में फ्लावरिंग की संख्या बढ़ जाए, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा फूल ले पाएँ। तो बेस्ट खाद यदि हम प्रोवाइड कर देते हैं तो निश्चित तौर पर हम फूलों की संख्या बढ़ा सकते हैं। देखिए ये छः इंच के कंटेनर में लगा हुआ है गुड़हल, कितना हरा भरा है और ये दोबारा फ्लावरिंग के लिए अब कलियां बना रहा है। तो गुड़हल के पौधे के लिए यदि आप पॉट साइज़ के लिए परेशान हैं तो आठ से लेकर छः से लेकर के बारह या आठ से लेकर के दस पंद्रह तक आप कंटेनर साइज़ रखिए। बालकनी में यदि आप गार्डनिंग कर रहे हैं तो पौधा छोटा रखिए और कंटेनर भी ज़्यादा बड़ा ना रखें। और पौधे को हमेशा कंटेनर साइज़ के हिसाब से ही लंबा होने दीजिए और उसके बाद ट्रीम कर दीजिए। आपको लगता है हाइट ज़्यादा हो रही है तो ट्रीम कर दीजिए। अब देखिए हर श्रृंगार में परसों आप लोगों के साथ वीडियो शेयर किया था, तब एक या दो कलियां आ रही थी। आप हर श्रृंगार वाला वीडियो जाकर देख सकते हैं, परसों ही पोस्ट किया था और सिर्फ दो दिन लगे और देखिए कितनी कलियां बनने लगी हैं। तो जिन लोगों के हर श्रृंगार में प्रॉब्लम हो रही है, कलियां नहीं आ रही हैं, वो वीडियो देखिए और उसी खाद को डालिए। निश्चित तौर पर दो से तीन दिन लगेंगे और कलियां बनने लग। अब खाद की बात कर लेते हैं कि करना क्या है। आपको एक चम्मच चाय पत्ती लेनी है दो गमले के लिए, दो गमले के हिसाब से बता रही हूँ। ये चाय पत्ती आपको दिख रहा है एक चम्मच से भी थोड़ा कम ही है, कोई भी चाय पत्ती ले सकते हैं। ये ग्रीन टी है और इसे आप रात भर के लिए पानी में भिगो देंगे। पानी कितना लेना है आपको, आधा लीटर, एक लीटर, जितनी भी क्वांटिटी में आपको ज़रूरत है। वैसे ये जो एक चम्मच चाय पत्ती मैंने डाला, ये एक लीटर में बिल्कुल परफेक्ट इसका प्रोपोर्शन होता है। देखिए अब ये जो चाय पत्ती है, एक तो नाइट्रोजन से भरपूर है, इसलिए मिट्टी के पीएच को भी ये बहुत ही नेचुरल तरीके से मेंटेन करके रखता है और नई पत्तियां लेने में आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं। तो ये चाय पत्ती वाली जो खाद है, इसका जादू हमेशा रहता है आपके पौधे पर। लेकिन इसके साथ साथ आज एक ऐसी चीज़ बताने वाली हूँ जिसका इस्तेमाल करके देखिए, निश्चित तौर पर आपके पौधे से सारी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। और ये है हींग। हींग गुड़हल पर बहुत ही अच्छा काम करता है, लेकिन पहले मैं आपको ये बता देती हूँ कि हींग के फ़ायदे क्या हैं, क्यों हींग इस्तेमाल करना चाहिए गुड़हल में। इसके फ़ायदे सबसे पहले तो ये होंगे कि इसके स्मेल से ही आपके पौधे पर यदि चींटियों का अटैक है, आप परेशान हो गए हैं चींटियों से या किसी भी प्रकार के फंगस वगैरह से, तो इसके स्मेल से ही वो चीज़ें चली जाती हैं। अब मैंने कितना लिया है, एक चम्मच के अंदाज, और इसी में उसे डाल दीजिए और इसे रात भर छोड़ दीजिए, यानी दोनों को भिगो करके रखना है एक ही कंटेनर में, चाय पत्ती और हींग को। हींग जो है ये एंटीबैक्टीरियल होता है, यानी कि आपके पौधे की रक्षा करने के साथ साथ ये पौधे में जो वैसे कीड़े हो गए हैं, जो कीड़े आपके पौधे को नुकसान पहुंचा रहे हैं, उनको रोकने में मदद करता है। और सबसे अच्छी बात है, जो माइक्रोब्स होते हैं आपके गमले में, उनको ये सही माइक्रोब्स को आप कह सकते हैं फीड करता है, जिससे कि पौधा और ज़्यादा उपजाऊ होता है। अब आप देखेंगे इसके पानी का कलर चेंज हो रहा है, रात भर में इसके पानी का कलर बिल्कुल डार्क हो जाएगा।
अब अगले दिन आपको क्या करना है, एक लीटर पानी ले लीजिए, यानी कि एक लीटर नॉर्मल पानी, और इस आधे लीटर पानी को उसमें मिला दीजिए। मिलाने के बाद आप देखेंगे हींग वगैरह सब कुछ इसमें घुल चुका है। अच्छे से थोड़ा सा आप स्टर कर दीजिए इसे ताकि सब कुछ मिल जाए। छानने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस आप ऐसे ही इसे जितनी जिस गमले की रिक्वायरमेंट है और जितने गमले में आप दे सकते हैं, डिपेंड करता है कि सॉइल मीडिया कैसी है। यदि मैं ये बोल दूं कि आ, आधा आपको ग्लास देना है, हो सकता है गमले की रिक्वायरमेंट ज़्यादा हो, सॉइल ज़्यादा ड्राई हो, किसी की सॉइल में कोकोपीट वगैरह ज़्यादा होता है तो सॉइल मॉइस्चर ले लेती है ज़्यादा, तो गमले के अकॉर्डिंग आप इसे डाल दीजिए और डायरेक्टली जड़ों में डालिए और आप देखिए इसके बहुत सारे फ़ायदे होंगे। देखिए बहुत अच्छी फ्लावरिंग चाहिए आपको तो थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ती है, यानी कि खाद तो देना पड़ेगा, फीड करना पड़ेगा पौधे को उसके सीज़न में। और ये गुड़हल के लिए नवंबर तक बेस्ट सीज़न चलेगा। दिसंबर जनवरी में थोड़ा सा पौधा डोरमेंट हो जाता है, खासकर देसी गुड़हल। हाइब्रिड में तो तब भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है। तो ये आप अपने सभी प्रकार के पौधों को दे सकते हैं। आप चाहे तो हरसिंगार, टिकोमा, गुलाब सभी पौधों को दे सकते हैं और गुड़हल को तो दे ही सकते हैं। इवनिंग के समय दे करके छोड़ दीजिए और अगले दिन पौधे को पूरे दिन धूप में रहने दीजिए। पानी का विशेष ध्यान रखिए। आप चाहे तो छान करके स्प्रे कर सकते हैं, लेकिन कलियों के ऊपर स्प्रे ना करें, कलियां सूखने लगती हैं। हींग की जो स्ट्रॉन्ग वाली स्मेल है ये आपके पौधे के पत्ते यदि जल रहे हैं तो उनको जलने से भी बचाता है। और हींग के फ़ायदे तो हम सबको मालूम है, हींग के दस से भी ज़्यादा फ़ायदे हैं और ये आपके प्लांट्स पर भी बहुत ज़्यादा असर करता है। इसका स्प्रे कर सकते हैं, लेकिन रिपीट कब करना है ये आपको मंथ में एक बार कर लीजिए। ज़्यादा प्रॉब्लम है, बिल्कुल फंगस जा ही नहीं रहा, चींटियाँ जा ही नहीं रही, तो पंद्रह दिनों पर कर लीजिए। और जो चाय पत्ती वाली जो खाद है, जो अक्सर मैं आपको बताती रहती हूँ, इसे भी आप महीने दिन पर यानी ट्वेंटी डेज़ का गैप रखेंगे। कई सारे लोग जो न्यू गार्डनिंग जिन्होंने शुरू किया है उन्हें पता नहीं होता कि खाद कितने दिनों पर देना है। खाद को मिट्टी में प्रोसेस करने के लिए तीन से चार दिन का गैप ऑर्गेनिक खाद के लिए, केमिकल खाद के लिए पंद्रह दिन का गैप बहुत ज़रूरी होता है रखना, क्योंकि जब आप मिट्टी में खाद दे रहे हैं, खाद का प्रोसेस होना बहुत ज़रूरी है, खाद में धूप लगना ज़रूरी है, दो तीन नॉर्मल पानी का डोज जाना ज़रूरी है, उसके बाद ही खाद को रिपीट करें। खाद के ऊपर खाद बहुत सारे देते गए तो उसका कोई बहुत अच्छा रिजल्ट नहीं आता है। अच्छा रिजल्ट लेने के लिए आपको गैप रखना ज़रूरी है। मुझे उम्मीद है जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। और कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, जितनी जल्दी हो सकता है मैं आंसर देने की कोशिश करूँगी। धन्यवाद।